हेलो फिर्ट स्वागर था आपका आपकी यूट्वी चैनल भी हाट डेलिगेशन पर मैं चंदन कुमार आप लोग के लिए इस वीडियो में लेके आया हूँ रेलवे ग्रूप का प्रिभीएस यह का कॉस्च्चन पेपर इसके कुछ जीके जो है इंपोर्टेंट उस पर मैं डिसकर्स करूंगा तो चलिए वीडियो करते हैं इसे पहले आप लोगो हुश क्त करना चाओंगा अगर पेहली बागों सब्सक्राइब अब अच्छा लगी तो इसे लाइक भी कर लिजिएगा और अपने दोस्तों के साथ फेट मैं कश्रूब करते हैं यह सब पांच बारा दोहजार अठारक का है सारे बारा बजस्त से लेकर दो बज़े वाले सिफ्ट में लेवल वन गुरूप डिक का तो इसके एके करके जिनरल लॉनलेज के कोस्टन हम देखते हैं पहला कोस्टन आ गया है आपके स्किन पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली एक मात्र अधातु कौन सी है आपके ऑप्शन है एजी एमजी बियार एच जी ठीक है तो इसका सही जवाब जो है बियार याने की बोरोन है तो आपको ध्यान रखना यह है कि इस पार तो पू आपसे ऐसे पूछा जा सकता है कि दरवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है तो इसका सही जवाब हो जाता आपका पारा पारा यानि की एच जी तो कॉस्चन इस बार तो ऐसे दिया अगले बार यह पारा का पूछ दे तो सवाल जो है इसलिए मैं आपको यह करा र अगरा सवाल देख लेते हैं डैस पर लड़ा गया पलासी युद्ध भारत के इतियास का सबसे महत्मुन घटना था आपसे पूछा जा रहा है कि पलासी युद्ध की तारिक पूछा गया कि पलासी कब लड़ी गया थी तो उसका सही है तेस जुम सत्रहसो सतावन ठीक है न तो इसी टॉपिक को कराने के लिए तो इसी टॉपिक को कराने के लिए मैं आप लोग को यह करवा रहा हूं अब जैसे यहां पर काफी लोग याद करके तो चले जाते हैं कि 1757 में पलासी का युद्ध हुआ था लेकिन आप देखे कितना डीपली क्वेस्टन पूछा गया ह तरह से कौन याद रखता है ठीक है तो इस बार तो आपसे पलासी का युद्ध पूछा गया है अगले बार हो सकता है आपसे बकसर का पूछा गया तो बकसर का मैं बता देता हूं बकसर का जो युद्ध हुआ था 22 अगस्त 1764 को हुआ था तो ये भी आप ध्यान रखेगा बकसर का युद्ध ठीक है नेक्स्ट कॉस्चन हम देखते हैं नेक्स्ट कॉस्चन है नूल नेल अश्टक से दान्त केवल बैस्क के तत पर लागू होता है तो सही जवाब हो जाएगा कैलसियम तो इस तरह से और भी जो आपके सिदान्त दिये गए हैं जैसे फ्लेमिंग का हास्त नियम बगेरा है यह सब भी आप देख लीजिएगा क्योंकि कॉस्चन जो है इस बार रेलबे ग्रूप जी में काफी ज्यादा डीप में पूछा गया है नेस कॉस्चन देख लेते हैं परतिरोधक के कर्म को क्या कहते हैं यानि कि परतिरोधक जो होता है परतिरोधक यानि कि रेसिटेंट शोटा है उसके अपोजिट क्या पकरेंगे जैसे कि परतिरोधक क्या हो जाएगा अपोजिट बताना था बहुत असान को संट नहीं कहा सकते लेकिन इसमें माईल लगाना था नेस को सचन देख लेते हैं अगला कोश्चन आपका जिन्न वेलोज क्या आगया है बैस को हिंदु पुरुषकार 2017 से सम्मानित क्या जाएगा 2017 के पुरुषकार के बारे में पूछा जा रहा है सही जवाब इसका था दीपक उनिक्रिश्नन यह तो पूछ दिया लेकिन आपको देखना है 2018 के भी पूछा देखके जाना है कि 2018 या 2019 में जो आपका मय या जुन तक कौन-कौन सबार्ड किसे मिला था जैसे कि अभी स्री अमिताब बच्चन को दादा साफ हाल के अवार्ड मिलने जा रहा है ठीक है दादा साहप फाल के अवारड और यह दादा साहप फाल के अवारड पिंद के किद इना को मिला था इस Politics पहले तो वह आपको पता धुर्हांगी और फिर में एक अलग वीडियो आप लोगे लिए बना के ले आऊंगा इंपोर्टेंट अबाउड 2018 तो उसमें आपका फिल्म फियर कई सारे अबाउड होते हैं आस्कुर में कई सारे अबाउड मिलते हैं तो यह आप देख लिजेगा तो नेक्स स्वेस्चन देखते हैं हाल ही में पोर्टस के लिए राष्टिड प्रदगिक केंद्र निप के सेयर में रखी गई तो इसका सही जबाब होता चैन नहीं यह इंपोर्टेंट जो साइंस की जो इंपोर्टेंट घटना होती है उससे रिलेटर जैसे कि अभी चंद्रियान मिशन था तो वह कहां से की वीडियों लेके आऊंगा करेंट अफेयर की वी तो अगरा को साइंस से का देख लेते हैं सारी जैनल लॉलेज और साइंस भी मिक्सी है ज्यादा से ही थे और कंट अपर से थे पिछली साल नेक्स वोस्चन देख लेते हैं निमलिखित में से कौन सा अभी कल्प मनुस्के मा से अभी रहिस घौ फिल tendency आदेख बातना है में से कौन सा अटास घरीबास सटोले फिलोपीयों टू आपको पता सुख्रबाइका जो होता है पुरुष के अंडर होता है यानि कि यह मैला में नहीं होता तो यह वी है आप संस्रों पर चार हो संब गोहर करते तो बन जाता है नेक्स क्योंस देख लेते हैं, डेस्ट तर्टु के लिए पर्तिकों का बहुत बिसिस तरीके से उप्योग करने वाला बेग्यानिक, कौन से बेग्यानिक थे जिन्हों ने कत्तो का जो पर्तिक था, उस तर्टो का जी एसेंबल बनाया था, तो इसका सही जवाब हो जाता है, निमलिखित में से कौन सा राज पाकिस्थान के साथ अपनी सीमा साजान नहीं करती है, तो इसका सही जवाब हो जाता है, आपका हड़ियाना, क्योंकि गुजरात की जो बोर्डर है, वो भी पाकिस्थान से मिलती है, राजस्थान और पंजाब, तीनों की मिलती है, आपको बता देते हैं, अगला जर्नलाइक अप्टान था, 2017 कि किस मंत्रा लेने परसाद योजना लॉंच की थी, परसाद योजना जो थी आपका टूरिरिजम डिपार्टमेंट यानि की यात्रा मंत्रा लेने की थी, तो आपको 2018 के जो सरकार की जो महत्वकांची योद्ना थी, उस पर भी उसको देख लेना चाहिए, जैसे कि आपका परधान मंत्री, पैंसन योजना भी आई है नई, जीवन सुरच्छा करके, उसके बाद कई सारी योद्ना हैं, उस सबका आपको, एक कर लेने चाहिए, अब नेक्स वॉस्चन देख लेते हैं, किताब अलहन्द, एक किताब है जो भारत के इतिहास मों लखी तक इसको बारा लिकाई, यह स्टिक कोष्चन है, अलबरूनी काफे असान कोष्चन था यह इंए, नेक्स कोष्चन देख लेते हैं, निम्द में से आयनिक योगी का गुन कौन सा है इसका गलनाक और कटनाग दोनों जो होता है वह उच्छ होता है तो इसके लिए आपको धीपली थोड़ा सा केमेस्ट्री फिजिक्स वगियर की तयारी करनी चाहिए आप लोग को से काम नहीं चलने वाल आपको थोड़ा सा डीपली जाके साइंस का स्टॉडी करना होगा और आप लोग इसको बिल्कुल को हलके मत लिए कुछ आप देख पार होंगे एक भी जेनल लोग इसा नहीं है जो कि आप आसानी से बना पाएंगे नेक्स कुछ से ना गया है साहित में भारत देश के एक मात्र नोबल प्रुषकार बिजेता कौन से कौन एक नोबल प्रुषकार इनकों मिला था साहित के लिए एक लगते भारत के बेगती है तो वह रवेंदर नाठ टैगोर यहां पर देखें जितने लोगों का नाम दिया गया सब को नोबल प्रुस्कार मिला है तो आप लोग को जान लेना चाहिए कि कौन-कौन से लोग है उनको किस छेत्र में मिला है अमरेट सेन को एकनॉमिक्स के लिए मिला था सिभी रामन को फीजिक्स कॉस्चन जो है आपके आ रहे हैं नेक्स्ट कॉस्चन देख लेता है परजनन में लिखें तरीके में से कौन सा एक कोश्चन के लिए कर दिया गया था कॉस्चन में कुछ प्रॉब्लम होई तो एक दो कॉस्चन तो उन्होंने भी गलत ही पूछा था भारत का कौन सा राज कि यहम उत। फादन में अगर नहीं है तो सही जवाब हो जाता हुट logarate उत्त प्रदेश जो एक कम अगर नहीं है आलू में भी आगर नहीं है ध्यां रखेगा इस तरह से अलग-ज़्म कि अलग-अलग है आपका ग्योंप के अलावे अगर आपसे पूछ दिया होता चावल पूछ दिया होता तो पस्चिन बंगाल हो जाता है ठीक है कि यह आप लिश्ट देख लिजेगा कि गन्ना गन्ना का उत्पादन में उत्तर पर्देश है मक्का का आपका बिहार है इस तरह से अलग-अलग राज्यों का उत्पादन का लिश्ट है वह मैं अलग वीडियो एक लिएक आओंगा आओंगा आप लोग के लिए साहिद विद्वान डॉक्टर आरसी धीरे जिनका हाल ही में निधन हो गया किस भासा के योगधान के लिए जाना जाते हैं डॉक्टर सी रमन डॉक्टर आरसी रमन मारा अठी भासा में उन्होंने योगधान दिया था तो आप ये भी देख लिए ये कॉन से फेमस किस बस्तु की परती इकाई समय में बेग परविर्थी का मापक है तो यह होता है तुरन का फॉर्मूला ही होता है कि परती सेकेंड जो बेग में दर होता है उसको हम तुरन कहते हैं अचे अजिए है कि यह बस्तु का अभार अन्ठान में नंट्र है रखे दरमान क्या होगा तो यह कुस्टन आपका फिजिक्स का साइनज का था